नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा दालचीनी को हाई ब्लड प्रेशर में कैसे यूज कर सकते हैं आयुर्वेद के तौर पर, और हाई कोलेस्ट्रॉल में कैसे इसको यूज कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, दालचीनी एक ऐसी जड़ी बूटी है जिसके हज़ारों फ़ायदे हैं, बाकी अदर फ़ायदे मैं किसी अलग वीडियो में बताऊंगा। तो आज का हमारा टॉपिक है कोलेस्ट्रॉल एंड हाई बीपी। जी हाँ दोस्तों, हाई बीपी एंड कोलेस्ट्रॉल एक ऐसी प्रॉब्लम है जो बहुत तेज़ी से बढ़ रही है। पहले तो ये 40 साल के बाद देखी जाती थी, लेकिन अब तो 25 साल के आसपास ये प्रॉब्लम 20 साल से ऊपर के नौजवानों में प्रॉब्लम देखी जाती है। तो इसके लिए आप बहुत सारी दवाइयाँ यूज करते होंगे एलोपैथिक में। तो जब तक आप दवाई लेते रहते हैं तो ठीक रहता है, जब दवाई छोड़ देते हैं तो दिक्कत आती है और फिर उसके बड़े-बड़े साइड इफ़ेक्ट भी होते हैं। तो इसलिए मैं आपको ये वीडियो मैंने बनाया है। दालचीनी के बहुत सारे अद्भुत फ़ायदे हैं काफ़ी सारे रोगों में। तो अगर आपको हाई कोलेस्ट्रॉल, हाई बीपी की समस्या रहती है तो दालचीनी चूर्ण को ले सकते हैं। दो ग्राम चूर्ण सुबह, दो ग्राम चूर्ण दोपहर को, दो ग्राम चूर्ण शाम को आप, आपको लेना है, थोड़ा से गुनगुने पानी के साथ, जो कि और खाली पेट बहुत अच्छे रिजल्ट इसके दिखेंगे। जब आप लगभग दो सप्ताह से ऊपर आपका हो जाएगा तो आपका कोलेस्ट्रॉल धीरे धीरे कम होगा और बीपी भी धीरे धीरे कम होगा। और इसको सब्जी में भी डाल के ले सकते हैं, जैसा आपकी मर्जी। तो बहुत ही अच्छा इफेक्ट इसका कोलेस्ट्रॉल और हाई बीपी में देखा गया है। एक बार एक सर्वे हुआ था तो उसमें देखा गया था कि जो दालचीनी का यूज करता है उसमें कोलेस्ट्रॉल की मात्रा की काफ़ी कमी पाई गई थी। तो इसका कोलेस्ट्रॉल के ऊपर कई बार सर्वे हुआ है, रिसर्च इसके ऊपर हुआ है। तो दालचीनी और भी बीमारियों में दिक की जैसे दिक्कत होती है, जैसे सांस, ये दमा हो गया, तो स्वभाव से गर्म होती है, तो बहुत अच्छा ये कार्य करती है। ठीक है दोस्तों, तो आज की वीडियो में बस इतना ही। फिर मिलेंगे अगली वीडियो के साथ। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर ले। जय हिंद, जय भारत।